नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं veterinary classes YouTube channel की इस वीडियो पे। तो गाइस, आप में से बहुत सारे पशुपालक भाइयों ने, वेटनरी के स्टूडेंट ने, दोस्तों comment जब आप करते हैं तो मैं उनको रीड करता रहता हूं, ठीक है। तो कुछ मैंने पिछले एक हफ्ते के comment पढ़े तो उसमें जो इंजेक्शन के बारे में बहुत सारे लोगों को डाउट थे, ठीक है। जैसे कि बीकॉमेल इंजेक्शन के बारे में डाउट था, डेक्सोनावेट होता है, डेक्सामेथासोन, उसके बारे में डाउट था, एपिडोसिन इंजेक्शन होता है उसके बारे में डाउट था। यानी कि बहुत सारे ऐसे इंजेक्शन थे, चार पांच इंजेक्शन मैंने आज लिए हैं जिनके प्रति आपके कोई भी डाउट थे, तो आज की इस वीडियो में वो सब क्लियर हो जाएंगे। और ज़्यादातर सवाल ये रहता है कि कौन सा इंजेक्शन प्रेगनेंसी सेफ़ है और अनसेफ है, तो इस पर भी हम बात करेंगे आज की इस वीडियो में। तो गाइज़, अगर आप veterinary classes YouTube channel पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साथ में जो बेल आइकन होता है उसको भी दबा लीजिए, ताकि मैं आपके लिए नेक्स्ट जो भी वीडियो डालूंगा तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिल जाएगी।
तो दोस्तों ये जो पांच इंजेक्शन आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर, मोबाइल स्क्रीन के ऊपर, तो ये जो इंजेक्शन है, अभी मैं इनके नाम भी आपको बताऊंगा, ठीक है।
तो चलिए शुरू करते हैं।
तो गाइज़ ये जो इंजेक्शन है, ठीक है ना, इनके ऊपर मतलब आप लोगों के बहुत ज़्यादा comment आ रहे थे, कोई बहुत ज़्यादा लोगों के इसमें डाउट भी थे। तो आज हम डाउट क्लियर करेंगे और जो भी comment आप लोगों ने किए थे तो हम बताएंगे कि मतलब जो भी आपके डाउट थे तो वो इस इंजेक्शन के बारे में, ठीक है। तो बात करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इसमें से जो पहला इंजेक्शन है, ठीक है, वो है आपका एपिडोसिन इंजेक्शन, यानी कि वेल्थेमाइट ब्रोमाइड इंजेक्शन, ठीक है। दूसरा आ गया हमारा जो ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन है, ठीक है, वो है। और तीसरा जो है बिल्कुल बहुत ही अच्छा इंजेक्शन है बीकॉमेल, जिसे कि बेलामाइल के नाम से भी आता है, ठीक है। और इसके अलावा हमारा डेक्सामेथासोन सोडियम फॉस्फेट इंजेक्शन, ठीक है। और इसी के साथ लास्ट में हमारा जो नीमोवेट का इंजेक्शन आता है, निमोस्लाइड इंजेक्शन, ठीक है ना। तो दोस्तों ये पांच इंजेक्शन हैं, ठीक है। तो इन पांच इंजेक्शन को आज मैंने लिया है और आप में काफ़ी ज़्यादा comment थे, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं नीमोवेट इंजेक्शन की, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला जो ये डाउट था, इन सभी इंजेक्शन में ये डाउट था कि क्या ये जो नीमोवेट इंजेक्शन है ये प्रेगनेंसी सेफ है, प्रेग्नेंट पशु में हम इस इंजेक्शन को लगाएंगे तो क्या होगा। तो गाइज़ ये जो इंजेक्शन है ये प्रॉपरली जो है बिल्कुल भी प्रेगनेंसी सेफ नहीं है, ठीक है। प्रेग्नेंट पशु में इसको ना लगाएं तो बेहतर होगा। इसको हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं जब Animal का फीवर, अगर पशु में फीवर है, ठीक है, और इसी के साथ पशु में जैसे मैस्टाइटिस थनैला रोग हो गया है, ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में इसको यूज़ में लाया जाता है, ठीक है। तो इसीलिए आपको ये जो इंजेक्शन है इसको कभी भी प्रेग्नेंट पशु को नहीं लगाना है, ठीक है।
उसके बाद दूसरा इंजेक्शन आता है डेक्सोना, यानी कि dexamethasone sodium phosphate injection. IM और आईवी दो रूट से इसको लगाया जाता है और तीस एम एल की ये आयल है, ठीक है। तो गाइज़ इसका भी डाउट था कि प्रेगनेंसी सेफ़ है या नहीं। तो गाइज़ ये जो इंजेक्शन है बिल्कुल भी प्रेगनेंसी सेफ़ नहीं है, प्रेगनेंसी अनसेफ ये इंजेक्शन है। और इसको हम लगाते हैं जैसे कि पशु में बहुत सारी ऐसी कंडीशन हो जाती है, पशु में अगर हार्ट में, हार्ट से रिलेटेड अगर कोई डिजीज़ है या पशु शॉक की स्थिति में आ गया है, ठीक है, या फिर पशु में मिल्क फीवर या कीटोसिस में भी हम इसको बहुत कम लगाते हैं, वैसे यूज़ में लाया जा सकता है डेक्सोना, डेक्सामेथासोन, ठीक है। और ये जो आपको एक बात का विशेष ध्यान रखना है कि प्रेग्नेंट पशु को ना लगाएं तो बेहतर है, ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है, ठीक है। तो इसलिए जब भी आप इसको यूज़ करें तो बिल्कुल सभी बातों का ध्यान देने के बाद ही इसको आपने यूज़ में लाना है, ठीक है। तो गाइस इसके बाद जो हमारे इंजेक्शन आता है बी कॉम एल या फिर बेलामाइल, काफ़ी नामों से ये आता है मार्केट में और बहुत ही अच्छा ये इंजेक्शन है। इसको आप पशु में लगा सकते हैं, लीवर को स्ट्रॉन्ग करने का काम करता है, ठीक है। और दोस्तों ये जो इंजेक्शन है ये बहुत ही अच्छा इंजेक्शन है, ठीक है। इसको आप I am, I we, सबकट सभी रूट से लगा सकते हैं। वैसे आप इसको I am ज़्यादा यूज़ में लाएँ, ठीक है, बेहतर इसका रिजल्ट है। 10 से 15 एम एल आप 400 से 500 के जी की बड़ी गाय जो भैंस होती है उसको यूजली उपयोग में लगा सकते हैं, इसमें कोई बात नहीं है, ठीक है। और दोस्तों ये जो है प्रेगनेंसी सेफ़ है, कोई दिक्कत नहीं करता है पशु में, बस Dose rate आपको थोड़ी सी मेंटेन रखनी होती है। और इसके बाद जो है हमारा आता है ऑक्सी। दोस्तों ऑक्सी के बारे में बहुत सारी वीडियो बना चुका हूँ, डिटेल में इसके ऊपर वीडियो है, डिस्क्रिप्शन में आपको इस उसकी जो वीडियो है उसका मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप जाकर चेक कर सकते हैं। इसमें जो लोगों का डाउट था, ठीक है, इसमें लोगों का ये डाउट था कि क्या हम इसको कैल्शियम मैग्नीशियम बोरोग्लूकोनेट के साथ या किसी के साथ भी मिलाकर दें तो क्या होगा। तो गाइस इस इंजेक्शन को आपको कभी भी कैल्शियम मैग्नीशियम जो बोरोग्लूकोनेट आता है माइफेक्स का, उसके साथ कभी भी नहीं देना है, ठीक है। ये जो है दिक्कत कर सकता है Animal में और काफ़ी घातक हो सकता है ये, और प्रेग्नेंट पशु को भी इसको लगाने से बचना है, ठीक है। और दुधारू पशु में, और ये क्या करता है कि जलन भी पैदा करता है ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन इंजेक्शन, ठीक है। जो छोटे छोटे पशु होते हैं जैसे कि छोटे मेमने हो गए, ठीक है, तो उनमें आपको ये इंजेक्शन नहीं लगाना है। और जब भेड़ बकरियों में इसको लगाते हैं, ठीक है ना, तो काफ़ी ज़्यादा उछलती हैं, तो इसलिए आपको क्या करना है कि ये जो इंजेक्शन है इसमें आपका ये जो डाउट था तो कैल्शियम मैग्नीशियम के साथ कभी भी इसको बोरोग्लूकोनेट के साथ माइफैक्स के साथ इसको यूज़ में ना लाएं, ठीक है।
अब दोस्तों इसके बाद लास्ट में हमारा जो इंजेक्शन आता है वो है वेल्थेमाइट ब्रोमाइड इंजेक्शन, ठीक है। तो गाइस इस इंजेक्शन पे जो कैमरा जो है उसका फोकस नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो ये जो इंजेक्शन है इसको कब हम यूज़ में लाते हैं, क्योंकि इस इंजेक्शन के बारे में बहुत कम जो हमारे पशुपालक भाई है वेटनरी के जो है सेक्टर से जुड़े हैं तो कम लोगों को मालूम है। तो गाइस इसका जो ज़्यादातर यूज़ है, जैसे कि पशु की जो सर्विक्स होती है, ठीक है, जैसे पशु डिलीवरी कर रहा है तो डिलीवरी के समय मतलब जो सर्विक्स है वो उसका जो प्रॉपरली मतलब खुल नहीं पाती है, ठीक है। तो उस कंडीशन में हम जो इस इंजेक्शन को ज़्यादातर यूज़ में लाते हैं, ठीक है, एपिडोसिन इंजेक्शन। और ये प्रेगनेंसी सेफ़ है, प्रेग्नेंट पशु को इसको यूज़ में नहीं लगाना चाहिए, दिक्कत कर सकता है, ठीक है। तो दोस्तों जैसे पशु डिलीवरी के समय दिक्कत करता है तो उस समय सर्विक्स नहीं खुल पाती है पूरी तरह से, तो उसमें आप ये लगा सकते हैं, एक दो घंटे में ये अपना रिजल्ट बेहतरीन दे सकता है। और दस एम एल की ये वायल है और काफ़ी पुरानी ये मेडिसिन है, काफ़ी पुराना ये इंजेक्शन है और फील्ड में बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला इंजेक्शन है, ठीक है। तो इसलिए आप इसको, आपके मन में जो भी डाउट थे, तो गाइज़ ये जो पांच इंजेक्शन थे इनके बारे में आपके दिमाग में बहुत सारे डाउट थे, ठीक है, तो सब हमने क्लियर कर लिए हैं, ठीक है। तो गाइज़ इसके अलावा इसके अलावा भी आपके मन में किसी तरीके का इस इंजेक्शन के बारे में किसी भी तरीके का कोई भी डाउट रहता है तो आप ये चीज़ें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को आप लाइक कीजिएगा, अन्य पशुपालक भाइयों के साथ, वेटनरी स्टूडेंट्स के साथ वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।
और एक बार हम इंजेक्शन के नाम जान लेते हैं। तो दोस्तों ये निमोस्लाइड पैरासीटामोल या निमोवैट इंजेक्शन, ठीक है। दूसरा है हमारा डेक्सामेथासोन सोडियम फॉस्फेट इंजेक्शन, ठीक है। इसके बाद है बेलामिल बिकोमेल इंजेक्शन और इसके बाद है ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन जो कि एंटीबायोटिक है, और लास्ट में हमारा वेल्थेमेट ब्रोमाइड इंजेक्शन यानी कि एपिडोसिन इंजेक्शन, ठीक है। तो ये पांच इंजेक्शन के बारे में आज हमने बात की।